जैन बच्चो कैसे हैं आप लोग बच्चो आज हम लोग औरगेनो क्लोरेन कीट ना सकता दूसरा उधरण आपके लिए लेके आए हैं जिसको बोला जाता है बीएटसी दूसरा उधरण पहला कोज से था पहला उधरण था अमारा डिडिटी ये आपको सपस्ट है तो दोनों ही ये और्गेनो क्लोरेन कीट ना सक्के उधारन है बीएससी और डिडिडी दुनिया भर में बीएससी को अलग-अलग नाम से जाना जाता है इसके बहुत सारे नाम चलन में हैं जी जिनका जानना आपके लिए ज़रूरी है गैमेकसीन, गैमोलीन, लिंडेन, हेकसाकलोरेन, गामा, बेंजीन, हेकसाकलोराइड और ट्रिपल सिक्स ये कुछ परमुक इसके नाम हैं फेराडे ने 1825 में सरपर्तम बीएससी का प्रियोग साला में संसलेशन किया था 1825 में फेराडे नाम के विग्यानिक हुए थे जिन्नोंने पहली बार प्रियोग साला में लेबरेटरी में बीएससी या गैमेकसीन का निर्मान किया था अगर गुणों की बात करें तो B.H.C. या गैमेकसीन या लिंडेन एक रंगहीन और तिक्शन गंद वाला जल में ए विले रासाइनिक योगिक है दियान नखिएगा बी एससी जो होता है उसमें कोई रंग नहीं होता है सफेद कलर का होता है सफेद रंग वाला होता है इसलिए रंग हीन का जाता है इसकी गंद बहुत जदा तिक्षन होती है इसको सुंगते ही छीक आने लगती है नाक बैने लगती है और खुझली भी हो सक है रासाइनिक पदार्त कैमिक सीन संग्रचना की बात करें तो देखी यहां पे 6 कार्बन की बनी हुई एक यह रिंग है साइकलोहेक्सेन रिंग आप देख रहें यहां पे हर एक कार्बन पे एक H6G और एक CL जुड़ा हुआ है अडों सुत्र की बात करें तो ये होगा C6, H6, CL6 क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया 6 कार्बन क्या बना हुआ रिंग है तो C6 होगा हर एक कार्बन पे एक H और एक CL लगा हुआ है तो C6, H6, CL6 इसका अणों सुत्र होगा गल्लांक की बात करें तो गल्लांक 113 डिग्री सेल्सियस होता है अब यहाँ पर थोड़ा दियान से देखिए कि यहाँ पर इस गैमेक सीन की संग्रशना जो आप देख रहे हैं इसमें 6 क्लोरीन तो लगे हैं इन दो क्लोरीन जो हैं यह वाले जो विपरीत हैं एक दूसरे के बिल्कुल वो नीचे की ओर होते हैं और चार जो क्लोरीन परमाणू है यह उपर की ओर होते हैं कुछ इस तरीकी से मतलब आप देख रहे हैं तो आपकी तरफ उठे होंगे इसका मतलब आप जानते हैं और ये दोनों नीचे की ओर किलियर है जी आगे बढ़ें 1912 में डच वैग्यानिक ट्यूनिस वांडर लिंडेन ने बीएच्सी के नो समा वाईविय में से जैव सक्रिये गामा बीएच्सी परती रूप को पर्थक किया था यही कारण है खोज करता के सम्मान में गैमेक्सीन का नाम लिंडेन भी रखा गया बचो बात है 1912 की उस समें एक डच वैग्यानिक हुए थे ट्यूनिस वांडर लिंडेन उन्होंने बीएच्सी की संग्रचना का अध्यन किया था देख रहे हैं आप और संग्रचना का अध्य करके पाया कि भाईया बीएसी या जो गैमेक्सीन है उसके तो नो स्टीरियो समावईवी होते हैं नो की अगर बात करें तो स्मरण रहे आपको ध्यान रहे कि जो आठ समावईवी होते हैं वो आठ होते हैं हमारे डाया स्टीरियोमर और एक जोड़ा होता है हमारा एननसियो इस पस्ट है आपको तो यहां पर वांडर लिंडे ने इन नो स्टीरियो आईसोमर के अंदर से जो सबसे जादा जैविक रूप से सक्रिया था आपका बीहसी वो था गामा बीहसी तो उसने क्या किया इस गामा बीहसी समावईवी को इन नो समावईवी से अलग किया किलियर है आपको और चुकि यही सबसे ज़्यादा कीडों को मारने वाला था ये रूप जो गामा बीएसी होता है इसी लिए गैमेक सीन को ट्यूनिस वॉंडल लिंडेन की खोज के सम्मान में इसका नाम लिंडेन भी रखा गया इसका गामा बीएसी या गैमेक सीन का इस पस्ट है आप को उनिस सो ब्यालिस में बीएसी या गैमेक सीन या लिंडेन के कीट नास को गुणों को सार्ज निकिया गया दुनिया को उनिस सो ब्यालिस में पता चला कि भाया बीएसी या गैमेक सीन या लिंडेन नाम का एक कीट नासक परभावी कीट नासक भी होता है जो कीडों को मार आने के परियोग में आता है चाहे वो कीडे जुएयों खटमलों मच्छरों या फिर आपके खेतों में लगने वाली सुन्डियाओं दीमको किसी भी कीडे को नहीं चोड़ता है गैमेकसीन है ना जी कमाल का था ये अपने आप में अब बात करेंगे BSC या गैमेकसीन के निर्म आयू की अनुपस्तिती में बेंजीन की अभिक्रिया क्लोरीन से कराकर BSC बनाया जाता है अभिक्रिया की साहता से आप देख सकते हैं बेंजीन का एक मोल क्लोरीन के तीन मोल के साथ सूरिय परकास या अल्ट्रा वॉयलेट क्रिणों की उपस्तिती में किरिया करता है योगा जाता है और गायब हो जाते हैं और यह जो यह सी या फिर घैमेकसीन कीट-नासक की रूप में किर्सी छिड़काउं में, , निरमान में बीज लकडी के संगरक्षन आदी में परयोग किया जाता है देखिए मैंने अभी आपको जिक्र किया है था कि कोई भी किसी भी परकार का कीडा हो फसल का हो चाहे वो आदमियों को परिसान करने वाला परजीवी जू हो गया कटमल हो गया मच्चर हो गया है ना जी कीडों में आपका दीमक हो गया है ना जी दीमक जो होता है वो बीच को भी नहीं छोड़ेगा लकडी को भी नहीं छोड़ेगा तो पुराने समय में लोग क्या करते थे कि लकडियों को और आपके बीच को अगर उनको लंबे समय के लिए रखना होता था तो वहां पर वो परयोग किया करते थे गैमेकैन का थोड़ इसी गैमेकैन का वहां पर छिडकाव या पोर्टली में बाढ़के रख देते थे जिससे उसके पास किसी भी परकार का उसकी जो तिक्षर गंद होती है उस गंद की वजे से उस जान लेवा गंद की वए से कोई भी कीड़ा उसके पास नहीं आता था तो ये कुछ BSC के उपयोगे बात करेंगे गैमेक्सीन या BSC के दूस परिणाम की या आपको पता है 1902 में उन भारतियों की दैनिक बोजन में 0.27 मिली ग्राम गैमेक्सीन की उपस्तिती होने के बाद गैमेक्सीन या BSC का परियोग परतिबंदित किया गया अब सोचने वाली बात ये है कि एक आदमी की दैनिक खुराक में जो वो खाना खाता था उसके अंदर अगर देखा जाये जांच की गई तो पाया गया कि 0.27 मिली ग्राम रोज वो गैमेक्सीन खा रहा था क्य किसी के रूप में कि हर एक फल सबजी के अंदर डिरिटी गैमेक्सीन पहुच चुका था और वहां से होता हुआ ये मानवों के अंदर इंसान के अंदर और जानवों के अंदर पहुच गया था और दीरे दीरे इसकी उपस्तिती थी वो सरीर के अंदर इखटा होने से सरीर क अंगों को विबिन रूपों से नुकसान पहुचाने लगी थी जैसे लिक्यमिया लीवर और किड़नी छती जीवों की परजनन छमता का हरास इसनायू तंत्र की हानी तवचा रोग आदी आप देख सकते हैं ये वो रोग थे जो इंसानों में बहुत तिजी से बढ़ने लगे तब जाके पता चला कि गैमेक सीन जो है वो कीडों के लिए ही नहीं वो इनसान और जानवरों के लिए भी जान लेवा हो चुका है तब जाके दुनिया वर में गैमेक सीन या फिर बी एस्टी का परियोग बंद किया गया उमीद है ये आपको स्पस्ट हुआ होगा